हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेसन फाइव में सीखेंगे उर्दू के दूसरे बहुत ही पॉपुलर और इंटरेस्टिंग अल्फाज। आइए, पहला लफ्ज़ है ज़ुल्म। ये देख सकते हैं ज़ुल्म, ये ओरिजिनली ये एक अरबी का लफ्ज़ है। ज़ुल्म देवनागरी में हम ऐसे लिखेंगे और अंग्रेज़ी में जिसके इसके माने हैं ऑपरेशन। ज़ुल्म यानी अत्याचार, ज़ुल्म। उसी से मुतालिक दूसरा लफ्ज़ है ज़ालिम। ये भी अरब अरबी का लफ्ज़ है। देवनागरी में इसको ज़ालिम हम ऐसे लिखेंगे और इसके अंग्रेज़ी में माने हैं ऑपरेसर, ऑपरेसर, अत्याचार करने वाला। ज़ुल्म, ज़ालिम। और अगला लफ्ज़ है मज़लूम। मज़लूम ये भी जैसा आप जी ये लफ्ज़ ये अल्फाज जैसा साउंड करते हैं, ये अरबी का ही लफ्ज़ है। मज़लूम देवनागरी में मज़लूम हम ऐसे लिखेंगे, मज़लूम, और इसके माने हैं इंग्लिश में ऑप्रेस्ड, यानी जिस पे जुल्म किया जाता हो, मज़लूम। और अगला लफ्ज़ है जुर्म। ये अर, अरबी का लफ्ज़ है जिसको Hindustani में इस्तेमाल किया जाता है। जुर्म देवनागरी में हम ऐसे लिखेंगे और अंग्रेज़ी में इसको हम क्राइम कह सकते हैं, क्राइम, ऑफेंस। और उससे मिलता हुआ दूसरा लफ्ज़ है मुजरिम। आप देखें ये भी अरबी के लफ्ज़ से ही माखूज़ डिराइव्ड है। मुजरिम एडजेक्टिव है ये। देवनागरी में मुजरिम हम ऐसे लिखते हैं और इसके माने हैं क्रिमिनल, ऑफेंडर, जुर्म करने वाला। आगे चलते हैं। ये लफ्ज़ अक्सर आपने सुना होगा, मुद्दई। मुद्दई ये अरबी के लफ्ज़ से निकला है। इसको मुद्दई हम देवनागरी में ऐसे लिखेंगे, मुद्दई यानी कि प्लेंटिफ, दावा करने वाला, कंप्लेनेंट, शिकायत करता, वादी, मुद्दई एडजेक्टिव है ये। अगला लफ्ज़ सज़ा याफ्ता। ये देखिए, ये फ़ारसी का लफ्ज़ है। सज़ा और याफ्ता दो लफ्ज़ हैं। सज़ा यानी पनिशमेंट, याफ्ता मतलब ये याफ्तन से बना है यानी पाना, मतलब सज़ा पाने वाला, यानी सज़ा याफ्ता। इसको देव देवनागरी में हम इसको ऐसे लिखेंगे। इसका मतलब ये है कि जि, जिसने सज़ा काट लिया हो या जिसके ऊपर सज़ा साबित हो चुका हो, सज़ा याफ्ता, जिसने सज़े सज़ा की की जो मोहलत है और जो इम्प्रिजनमेंट है उसको उसने भुगत लिया, तो उसको कहेंगे सज़ा याफ्ता, सज़ा याफ्ता मुजरिम।
ये लफ्ज़ हम अक्सर सुनते हैं। तो ये एक फ़ारसी का लफ्ज़ है और सज़ा याफ्ता और बहुत ही पॉपुलर लफ्ज़ जो Hindustani और Hindi में इस्तेमाल किया जाता है, देवनागरी में इसको हम ऐसे लिखते हैं। अगला लफ्ज़ है पाजामा। अब देखिए ये लफ्ज़ जो है बड़ा ही दिलचस्प लफ्ज़ है, लेकिन ये फ़ारसी का लफ्ज़ है। ये पा और जामा, पा आ, मतलब फ़ारसी में पैर के होते हैं और जामा के मतलब होते हैं कपड़े, यानी कि वो कपड़ा जो पाँव में पहना जाता हो, पाजामा। इसको देवनागरी में पायजामा ऐसे लिखते हैं, इसको हम ट्राउज़र्स कह सकते हैं अंग्रेज़ी में, पाजामा। और उसके बाद आखिरी लफ्ज़ बड़ा दिलचस्प है क्योंकि बहुत ही तल्ख और बहुत ही लीगल मैटर्स के आ, सवाल हैं। तो अगला लफ्ज़ है हलवा। अब ये मीठा शब्द है, कुछ मीठा भी हो जाए तो आपको दिलचस्पी होगी। हलवा, ये अरबी का लफ्ज़ है हलवा। हलवा यानी कि इसको Hindi में हलवा हम ऐसे लिखेंगे और इसका मतलब है कोई भी स्वीट आइटम, केक या पेस्ट जो कि सूजी से, आटे से या किसी भी अनाज के आइटम से जो मिठाई, जो मीठा आइटम बनता हो उसको हम हलवा बोलते हैं। इसी लफ्ज़ से बना हलवाई, हवलची, जो हलवा बनाने वाला, मिठाई बनाने वाला, उसको हम हलवाई कहते हैं। तो ये हलवे से हम आज ख़त्म कर रहे हैं ताकि आपका मुंह मीठा रहे। तो ये आज के लेसन फाइव में हमने सीखा जुल्म, ऑपरेश ऑपरेशन, जालिम, ऑपरेसर, मजलूम जिसके ऊपर जुल्म किया जाता है, ऑपरेस्ड, जुर्म यानी कि क्राइम, मुजरिम यानी कि क्रिमिनल, मुद्दई यानी कि प्लेंटिफ, सज़ा याफ्ता जो सज़ा सज़ा काट चुका हो, पाजामा, ट्राउज़र्स और हलवाई यानी कि ये हलवा जो लफ्ज़ है, जो अरबी का लफ्ज़ है, उसी से निकला है हलवा। हलवा यानी कि ये एक मीठा स्वीट डिश है। तो इसी के साथ आज की ये क्लास और अगले लेसन में हम फिर मिलेंगे और नए अल्फाज के साथ। शुक्रिया।